The part two of international business environment. I just hope आपने पार्ट वन को अच्छे से रिवाइज किया होगा, और क्योंकि आप रिवाइज कर चुके हो तो बिजनेस एनवायरनमेंट क्या है और कैसे आपके बिजनेस को इंपैक्ट करता है, ये आइडिया आपको लग ही गया होगा। इकोनॉमिक एनवायरनमेंट तक तो हमने कंप्लीट कर लिया था, जहां पे हमने ये चीज समझ ली थी कि किस तरीके से जो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट हो गया, ठीक है, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, ठीक है, या फिर ज्योग्राफिकल लोकेशन आपके पास हो गई, ये सारी चीजें जो फिजिकल एनवायरनमेंट का पार्ट था, ये सारी चीजें किस तरीके से आपके बिजनेस को इंपैक्ट कर सकती हैं, और अगर आप किसी कंट्री में मूव करने की सोच रहे हैं अपने बिजनेस को तो क्या-क्या चीजें आपको इन फैक्टर्स पे ध्यान देनी है। Talking about the next topic जो हमारे पास है, जो जब हम किसी अपनी लाइक बिजनेस को लेकर के कंट्री से दूसरी कंट्री में जाएंगे तो हमें और क्या सोचना पड़ेगा। देखो, मैंने बेस आपको स्टार्टिंग में ही दे दिया, उसी बेस को याद करो तो इकोनॉमिक हम पढ़ चुके, ठीक है, फिजिकल जो था एक फैक्टर क्योंकि इंटरनेशनल बिजनेस में था तो वो हमें समझना था, लेकिन उसके अलावा एक याद करो मैं एक सोशल एनवायरनमेंट पढ़ा था, सोशल फैक्टर भी हम पढ़ते हैं, राइट, याद आया कुछ? अब वो सोशल एनवायरनमेंट से ही हमारे पास एक एनवायरनमेंट आता है which is called demographic and cultural environment. अब स्टूडेंट ये डेमोग्राफिक एंड कल्चरल क्या होता है? देखो स्टूडेंट, जब आप किसी बिजनेस को कंडक्ट करने की बात कर रहे हो तो ये बहुत ज्यादा मायने रखता है कि जिस कंट्री में तुम जा रहे हो वहां के लोगों की सोच, वहां के लोगों की भाषा, वहां के लोगों का पहनावा, वहां के लोगों का अदर चीजों का, फैमिली वैल्यूज का क्या एक माइंडसेट है, क्योंकि इससे आपके बिजनेस को बहुत इंपैक्ट होगा। जैसे कि talking about my experience with China, it was really bad. Reason क्या था कि व्हेन आई विजिटेड चाइना, वैसे काफी कंट्रीज में विजिट कर चुका हूं, बट देखो लैंग्वेज तो हर कंट्री के पास अपनी एक डिफरेंट होती है, but still you will find many people जो आपसे मतलब कम्युनिकेट कर लेंगे इंग्लिश में। बट चाइना में जब आप एंटर करते हो तो आपका जो सेलफोन भी होगा ना, उसकी भाषा भी चाइनीज हो जाती है। तो ये आपके लिए सच में एक क्लिक, आप अपने फोन को कैसे भी करके आप बोलोगे कि भाई इंग्लिश में आप तू रहे, आपने इंग्लिश में टाइप भी कर दिया, बट वो जो उसमें मैप चलेगा, वो जो लोकेशंस में आपको बोलेंगे, वो सब कुछ जो होगा चाइनीज में हो जाता है। ये आपके लिए एक चैलेंजिंग सिचुएशन हो जाती है। रीजन क्या होता है, क्योंकि आप किसी और एक तरीके से एलियन कंट्री में है, एलियन पीपल के बीच में है, वहां पे आपको भाषा समझ नहीं आ रही, खाने का पैटर्न समझ नहीं आ रहा, तो आप सोचो ना बिजनेस करोगे कैसे। तो डेमोग्राफिक में सबसे पहले वी नीड टू इंश्योर कि जिस कंट्री में वी आर मूविंग, हमें उस कंट्री की भाषा पता हो।
भाषा पता होने के बाद उनके कल्चर का पता होना बहुत जरूरी है। कल्चर के साथ मैं कहूँगा उनके रिलीजन का पता होना बहुत जरूरी है, क्योंकि रिलीजन का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है बिजनेस में। जैसा कि मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग में आपको बता दिया कि अगर आप किसी ऐसी कंट्री में जा रहे हैं जिस कंट्री के अंदर majority of the population like इस्लाम को बिलीव करती है, तो वहाँ पे ऐसे गुड्स में डील करना, ऐसी सर्विसेज में डील करना जो उनकी कम्युनिटी से अलग है, बिजनेस तो मिलेगा आपको, बट शायद इतना बड़ा बिजनेस आप बना नहीं पाएँगे जितना कि आप सोच रहे हैं, ठीक है। इसके साथ साथ कल्चर से हमें यह समझ में आता है कि आपको क्या वैल्यूज मिली है। जैसे अब इंडिया प्रेजेंट टाइम में इंडिया में जो लोग हैं, जो अब पॉपुलेशन है, अब जो यूथ है इंडिया का, they are into spending money, वो पैसा स्पेंड करना जानते हैं और वो पैसा स्पेंड कर भी रहे हैं, ठीक है। ये बात आप अच्छे से जानते हो, मैं आपको बहुत बार बता चुका हूं, क्योंकि अगर हम अपने एंसेस्टर्स की बात करें, लाइक अपने फादर की या अपने ग्रैंड पेरेंट्स की बात करेंगे, तो वो लोग बाहर से खाना खाना या कपड़े या गाड़ी या बहुत ऐसे घरों में अलग लाइटनिंग, म्यूजिक सिस्टम, टेलीविजन, इतना शौक नहीं रखते थे। उन्होंने अपना ज्यादातर जो उम्र है वो कमाया और पैसा उन्होंने सेव कर लिया। इन, उनका जो मोटिव था वो इतना ही था, राइट। तो अगर मैं बात करूँगा प्रेजेंट टाइम की स्टूडेंट, तो प्रेजेंट टाइम में लोग खर्च कर रहे हैं, तो इसका मतलब है प्रेजेंट टाइम का जो यूथ है वो स्पेंडिंग के कल्चर को बिलीव करता है। Now when they are believing कि हाँ भाई हम तो स्पेंड करेंगे, जो भी हमारे को चाहिए, हमें पसंद है, हम करेंगे, तो ये एक साइन है कि आपका बिजनेस ऐसी जगह पे ग्रो करेगा। क्योंकि आप बिजनेस लेके जा रहे हो, लोग स्पेंडिंग करने में ही बिलीव नहीं करते, उनके मतलब वैल्यूज में स्पेंडिंग करना ज्यादा है ही नहीं, या डिस्पोजेबल इनकम ज्यादा नहीं थी, तो आपका बिजनेस तो चैलेंज हो जाएगा ना, क्योंकि you, you won't be able to find good number of customers. तो demographic बहुत इंपॉर्टेंट, राइट। चलो देखो क्या लिखा हुआ है, every country has their own culture and social norms which influence people as well as the business. Culture refers to set of values, beliefs, languages, religions, customs which influence the lifestyle of the people, right? People are a part of the social system which varies from region to region. आप इस बात को समझते हो, हर जगह का जो एक इंसान होगा वो डिफरेंट होगा। स्टूडेंट देखो, इंटरनेशनल लेवल पे लेके जाना तो देखो ऑब्वियस सी बात है एक चैलेंज है। आपको अपने कंट्री के अंदर ही जब आप 100-200 किलोमीटर चेंज करेंगे, ये हमेशा कहा भी जाता है कि इंडिया में या फिर किसी भी कंट्री में हर 100-200 किलोमीटर, ज्यादातर इंडिया में 100-200 किलोमीटर पे ड-, हवा पानी चेंज होती है, डायलेक्ट चेंज हो जाता है। आप उत्तर प्रदेश के अंदर ही क्यों नहीं आप 100-100 किलोमीटर, 150 किलोमीटर ट्रैवल करेंगे, तो जैसे ही आप किसी पर्टिकुलर एरिया रीजन के पास पड़ेंगे, वहाँ के लोगों का बोलने का तरीका, कंजम्पशन का तरीका अलग होगा, तो आपको ये देखना पड़ेगा। It also influences people's activities as well as their thinking.
As a business is run by people to provide products to people, thus people belonging to different backgrounds have important implications for a business entering foreign market, right? तो अगर आप किसी बिजनेस के लिए जा रहे हैं, फॉरेन में जा रहे हैं, तो आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि वहां के लोगों का क्या नेचर है, वहां के लोगों की क्या समझ है, बेस्ड ऑन ये चीजें आप वहां पे बिजनेस अपना सेटअप कर पाए। अब देखते हैं इसके अंदर और क्या सब पार्ट्स है। तो पहले दे रखा है मैं demographic ट्रेंड्स। अब demographic ट्रेंड क्या है कि कल्चरल डिफरेंसेस कितने हैं। Studying demographic trends is all crucial for a company going for cross border. Demographic trends include total population, ठीक है। देखो जब भी आपसे demographic ट्रेंड की या demographic प्रोफाइल की बात की जाती है स्टूडेंट, ये वर्ड दिमाग में डाल लो, आगे भी याद रहना चाहिए। जब हमसे कभी कहा जाता है कि demographic कंडीशन क्या है कंट्री की या demographic प्रोफाइल क्या है, इसका मतलब क्या है? जनरली क्या होता है कि जो मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, अगेन मैं जनरलाइज बिल्कुल ऐसे पर्टिकुलर होके नहीं बोल रहा, एक जनरल टर्म में बोल रहा हूँ। जनरली demographic से ना जो स्टूडेंट्स हैं, ज्यादातर लोग हैं, वो ना पता नहीं क्यों ज्योग्राफिकल को कनेक्ट करते हैं डेमोग्राफी से। ऐसा नहीं होता, ठीक है। हमें demographic और ज्योग्राफिक में डिफरेंस पता होना चाहिए। Demographic का मतलब होता है उस कंट्री की पॉपुलेशन को स्टडी करना। तो जब आप एक कंट्री की पॉपुलेशन के डिफरेंट एस्पेक्ट्स को स्टडी कर रहे हैं तो उस स्टडी को demographic कंडीशन या demographic प्रोफाइल कहा जाता है। अब पॉपुलेशन के डिफरेंट एस्पेक्ट को स्टडी करने का मतलब क्या है, जैसे कि क्या लिटरेसी रेट है। अब स्टूडेंट कहीं ना कहीं लिटरेसी रेट का आपके बिजनेस से बहुत फर्क पड़ेगा, आप किस तरह का बिजनेस कर रहे हैं, राइट। तो वहां के लोग कितना फेवर में है उस तरह के बिजनेस का, इसका तो फर्क पड़ेगा ना, पढ़े लिखे लोग हैं या नहीं है, इसका फर्क पड़ेगा। उस कंट्री में जेंडर जो इनइक्वालिटी है वो कैसी है, ठीक है। जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने आपसे पार्ट वन में ही कहा था कि अगर जेंडर इनइक्वालिटी का मतलब क्या हुआ कि भाई लेबर की शॉर्टेज हो सकती है, अगर फीमेल को काम करने नहीं दिया जाता जिस भी रीजन की वजह से, उनकी सोच समझ की वजह से, तो जेंडर इनइक्वालिटी हो गया, ठीक है। उसके बाद इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कितना है, ठीक है, ये मैटर करता है कि जो पर थाउजेंड बच्चे पैदा होते हैं उनमें से कितने बच्चे मर जाते हैं, विच शोज you कि वहां की कंट्री, वहां की कंट्री की हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी है उस कंट्री में, कि एक एवरेज इंसान कितने सालों तक जिंदा रह पाएगा। तो जब आप पॉपुलेशन के डिफरेंट ट्रेंड्स को पढ़ते हो, जो सारे ट्रेंड कहीं ना कहीं एक चीज के ऊपर एक तरीके से सिग्निफाई करते हैं, which is called student human development index. ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है स्टूडेंट एक देश में जानने और समझने के लिए कि वो देश बिजनेस के लिए कैसा है, एचडीआई कैसा है।
राइट। तो दैट इज demographic ट्रेंड। तो देखो उसमें लिखा हुआ है total population, birth rate, death rate, migration movements, life expectancy rate and many more, right? It helps the company to gain insight into the characteristics of potential consumers and employees in the foreign market. For example, a company manufacturing baby products will enter foreign markets where the birth rate is high. Of course, कि भाई हमें पता है इंडिया है, अब इंडिया में हमें पता है कि बर्थ रेट हाई है, तो ऐसी जगह पे आने का फायदा है। जर्मनी और यूरोप की अगर मैं बात करूं तो like there was a time कि जर्मनी में जो आपका पॉपुलेशन ग्रोथ रेट था दैट वाज नेगेटिव, मतलब बर्थ रेट था ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ डेथ रेट था। तो ऐसी जगह पे तुम जाकर के अगर बेबी प्रोडक्ट्स के बारे में डील करना शुरू करोगे तो आपको ऑफकोर्स बेनिफिशियल नहीं होगा। तो इसलिए आपको demographic ट्रेंड्स पढ़ने पड़ते हैं स्टूडेंट्स, जानने समझने पड़ते हैं, क्योंकि इनसे ही आपको समझ में आएगा कि लॉन्ग टर्म मेरे बिजनेस का जो विजन है वो क्या रहने वाला है, राइट। चलो अब कल्चर के कुछ एलिमेंट्स दिए हुए जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बट थोड़ा स्टडी तो जरूर करेंगे। पहला है लैंग्वेज। तो English is the most common language, but in various parts of the world people don't know the English language, जैसा कि मैं China. They use their local language. A company should be aware of the local language of the country to avoid communication barriers so that product information about is correctly misunderstood, like correctly delivered to the customers, right? मुझे पता ही नहीं है, मुझे अपना प्रोडक्ट अच्छे से पता है, ठीक है, कि बहुत मतलब बहुत सुप्रीम और बहुत फाइन क्वालिटी का प्रोडक्ट है, लेकिन समझा नहीं पा रहा हूं मैं आपको, क्योंकि वो लैंग्वेज जो है ना वो मुझे प्रॉब्लम कर रहा है। तो वो लैंग्वेज अगर मुझे प्रॉब्लम करेगा तो ये एक चैलेंज है ना मेरे लिए, तो ये इंपॉर्टेंट है मुझे समझना और जानना, राइट। आगे देखो क्या लिखा हुआ है, रिलीजन। तो every country has its religion along with its own beliefs and values, right? An international marketer needs to understand these differences to make necessary changes in the marketing mix to satisfy the customers in the foreign market, right? आपको रिलीजन जैसे कि मैंने पहले ही समझाया कि ये मैटर करता है कि आप जिस देश में जा रहे हैं वहां का जो मेजर कम्युनिटी है, जो मेजर ग्रुप है और पीपल है, वो कौन से रिलीजन को बिलीव करता है, क्योंकि बेस्ड ऑन द रिलीजन आप उस अकॉर्डिंगली अपने प्रोडक्ट और अपने सर्विसेज जो हैं वो अपना कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे एक अच्छा एग्जाम्पल दिया हुआ है, मिस डोनाल्ड से मैकडोनल्ड्स होगा, ठीक है, कि beef oil and vegetable oil, जैसे कि अगर आप मान लो मिडिल ईस्ट कंट्रीज में, तो there you can actually use beef oil, क्योंकि वहां पे बीफ कंजम्पशन अच्छा खासा है, तो वहां पे आप बीफ ऑयल यूज कर सकते हो। बट वही अगर मैं आपसे बात करूं कि if you are in India, तो अब आप बीफ ऑयल यूज नहीं कर सकते, राइट। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन से रिलीजन के बिलीफ वाले लोग रहते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको मैन्युफैक्चरिंग, उसके अकॉर्डिंग आपको प्रोडक्ट डिसाइड करना पड़ेगा, राइट। नेक्स्ट है aesthetics. In the area of philosophy that deals with the art and beauty, it includes the Interpretation of numbers of colors and its important implication for a marketer. For example, the white color is worn by Christians on their wedding day and by Hindus, white color they are mourning, right? Green color reflects illness in Malaysia, while in Muslim countries it is auspicious. तो आपको ये देखना पड़ेगा ना कि मतलब हर एक चीज को लेके उस पर्टिकुलर कल्चर का, कम्युनिटी का क्या बिलीफ है, राइट। तो ये चीज हमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंटली समझनी पड़ेगी, राइट। चलो नेक्स्ट हमें दे रखा है इसमें सोशल ग्रुप्स। तो it refers to how people relate to one another and their interaction. जैसे इसके बारे में बताना चाहूंगा जर्मनी के बारे में स्पेशली। तो जर्मनी में सोशल ग्रुप्स के ऊपर बहुत ज्यादा कोई बिलीफ नहीं है। जर्मनी में लोग पार्टीज वगैरह करना भी कुछ ज्यादा खास पसंद नहीं करते। संडेज को उनका आराम का मतलब है आराम, तो आप अपने घर के अंदर ही जितना लो म्यूजिक है वो प्ले कर सकते हैं, लाउड स्पीकर्स आप बिल्कुल भी नहीं बजा सकते हैं। वहां के लोग बहुत आइसोलेशन में बहुत ज्यादा कंजर्वेटिव होकर के रहना पसंद करते हैं, ठीक है। उनको ज्यादा ग्रुप्स में कोई बिलीफ नहीं है। तो अब आप ऐसे जगह पे जाकर के कोई भी ऐसा प्रोडक्ट डील करना चाहेंगे जो किसी तरीके से मतलब बिगर फैमिलीज को या ग्रुप नॉर्म्स को टारगेट करता है, तो you won't get success, right. देखो यहाँ पे एग्जांपल में लिखा भी हुआ है कि जैसे यहाँ पे है, this is very much found in India as compare to western country. As an employer an international company must understand this, कि आपको समझना पड़ेगा कि इंडिया के अंदर लोग बॉन्ड बनाने में बहुत विश्वास करते हैं। Like people make bonds very easily, कि भाई मेरे को आपसे कोई बात है, मैं इजीली आपसे बॉन्ड बना लूँ। तो ये इंडिया में है, बट <coughs> ऑफ कोर्स अगर मैं बात कर रहा हूँ वेस्टर्न कल्चर की तो वहां पे ये चीजें नहीं होती, राइट।